Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है COMPLETING FIGURES, जो कि रीजनिंग का एक पार्ट है और हम इसका आज करने जा रहे हैं पार्ट सेकंड। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल पे हमें सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। सेम वैसी ही डायग्राम है जैसे मैंने आपको पार्ट वन में करवाई थी। चार हिस्सों में डिवाइडेड है, एक हिस्सा मिसिंग है और उस एक मिसिंग पार्ट को पूरा करने के लिए हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जिनमें से कोई एक ऑप्शन होगा जो उस मिसिंग पार्ट को पूरा करेगा। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो ये रही डायग्राम। अब हमें तीन हिस्से बने हुए दिए हैं। हमें दिख रहा है कि ऊपर वाला हिस्सा, जो ऊपर के जो दो बॉक्सेस हैं, ये आपस में एक दूसरे को रिजेंबल करते हैं। तो नीचे के भी दो बॉक्सेस आपस में एक दूसरे को रिजेंबल करेंगे, बस वो फ्लिप हो जाएंगे। हमने वन बाय वन इस फिगर को कंप्लीट करने की कोशिश की। सबसे पहले हम आउटर ट्राइंगल को पूरा करेंगे, जो कि इस रेड रेड लाइन से हो जाएगा। नेक्स्ट थिंग हम करेंगे, जैसे इस राइट साइड वाले बॉक्स में देखिए एक और छोटा सा ट्राइंगल बना हुआ है, तो वैसे ही ट्राइंगल हमने बना दिया। अब इस फिगर को कंप्लीट करना है तो फाइनल पार्ट क्या है, ये दो पैरेलल लाइंस। तो ये बन गई पैरेलल लाइंस और हमारी फिगर हो गई कंप्लीट। अब हम सिर्फ इस रेड पोर्शन पे फोकस करेंगे। तो ऐसी कुछ डायग्राम बनी जिसने हमारी फिगर को कंप्लीट किया। आप ये जो बॉटम में जो दो पॉइंट है जहाँ पर ये ट्राइंगल मीट कर रहा है, ये देखिए एक पॉइंट बिल्कुल बॉक्स के राइट साइड के लास्ट में मीट कर रहा है, जबकि दूसरा पॉइंट स्क्वायर बॉक्स के पॉइंट पे नहीं, उससे थोड़ा सा पीछे मीट कर रहा है। तो वैसी कौन सी फिगर है? ऐसी सिर्फ एक ही फिगर है और वो फिगर हमारे सी ऑप्शन से टोटली रिजेंबल कर रही है। तो सी ऑप्शन आ गया हमारा राइट आंसर। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये रही फिगर जिसमें से तीन पोर्शन कंप्लीट हैं, चौथा पोर्शन हमें बताना है कि क्या होगा ऑप्शन में, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जो हमने देखी वो देखा कि इस फिगर में कुछ लाइंस हैं, कुछ कर्व्स हैं और एक बॉक्स जैसी चीज़ है या काइट जैसी चीज़ कह सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ हम देखेंगे कि हमारे ऑप्शंस में काइट जैसी फिगर कहाँ पे दिख रही है। वो दिख रही है हमें सिर्फ ऑप्शन ए और बी में। सी और डी में स्क्वायर जैसी फिगर है, हमें काइट जैसी फिगर चाहिए थी जो कि ऑप्शन ए और बी में थी। तो सी और डी ऑप्शन हो गए हमारे सीधा सीधा कैंसिल। नेक्स्ट चीज़ हमने देखी कि जो ये एक स्ट्रेट लाइन और एक कर्व लाइन जैसी है, ये सेंटर से ओरिजिन हो रही है, सेंटर पॉइंट से। ये जो स्क्वायर बॉक्सेस हैं इनके सेंटर पॉइंट से ओरिजिन ले रही हैं। बचे हुए ऑप्शन ए और बी में से देखिए कौन सी ऐसी फिगर है जिनमें ये लाइन सेंटर से ओरिजिनेट हो रही है, वो है ऑप्शन बी। तो हमारा ऑप्शन ए कैंसिल हो गया, हमारा फाइनल आंसर आ गया ऑप्शन बी। इस फिगर को हमने बनाया भी नहीं, फिगर को देख के ही हमने जज किया, उसमें क्या क्या एलिमेंट थे उनको देख के हमने जज किया। जो ऑप्शंस हमारे एलिमेंट्स से मैच नहीं कर रहे थे उनको एलिमिनेट किया और हमारा फाइनल आंसर निकाल लिया।
चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो ये रहा फिगर आपके सामने, तीन पोर्शंस बने हुए हैं, एक पोर्शन हमें निकालना है, क्या होगा, तो अब इसे सॉल्व करते हैं। अब हमने अपनी फिगर पे ध्यान दिया तो हमने देखा कि इन चार पार्ट्स में से ये दो पार्ट्स आपस में रिजेंबल करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो बचा हुआ पोर्शन है जिस पे क्वेश्चन मार्क लगा है वो इस ऊपर वाले पार्ट से रिजेंबल करेगा। अब हम अपने ऑप्शंस में देखेंगे ऊपर वाले पार्ट से रिजेंबल करते हुए फिगर कौन सी है, तो क्लियरली वो सेम टू सेम फिगर हमें हमारे ऑप्शन ए में दिख रही है, तो हमारा ऑप्शन ए हो गया हमारा आंसर। आपने देखा कि कैसे हमें पेन उठाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी और आंसर हमारे सामने आ गया। बस यही चीज़ें आप कैसे नोटिस करते हो, अपना क्या नज़रिया रखते हो डायग्राम को देखने का, ऐसी चीज़ें आपका आंसर लाने में आपको हेल्प करेंगी। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वैसे ही इस फिगर को चार पार्ट्स में डिवाइड किया, तीन पार्ट्स बने हुए हैं और एक पार्ट पे क्वेश्चन मार्क है। वही अप्रोच हमने लगाई कि ये दो बॉक्सेस आपस में बिल्कुल सिमिलर हैं, तो ये दो बॉक्सेस भी आपस में सिमिलर होंगे, पर आप देख रहे हैं कि इसमें डिज़ाइन में थोड़ा सा डिफरेंस है, तो इस डिज़ाइन को हम ऊपर बनाएंगे फ्लिप करके। जब आप इस डिज़ाइन को फ्लिप करेंगे तो क्लियरली आपका ऑप्शन सी ही आपका राइट आंसर होगा। अगर आप इसको कंफर्म करना चाहते हैं तो एक बार आप सी ऑप्शन को अपनी फिगर में डाल के देखिए, तो अगर आपकी डायग्राम कंप्लीट होती है तो इसका मतलब आपका आंसर जो है वो वेरीफाई भी हो गया। आते हैं हमारे आज के लास्ट क्वेश्चन पे। वही अप्रोच हम लगाएंगे, ये दो बॉक्सेस आपस में रिजेंबल कर रहे हैं तो ये दो बॉक्सेस भी आपस में रिजेंबल करेंगे, बट फ्लिप हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि डिज़ाइन में डिफरेंस है। जब आप ऊपर बने हुए बॉक्स को फ्लिप करोगे तो आपके पास दो डायग्राम्स आ सकती हैं। हमें अभी पेन नहीं यूज़ करना, हमें बस देख के बताना है। तो देख के हमें लग रहा है कि ऑप्शन ए या डी में से कोई एक ऑप्शन हो सकता है जो इस बॉक्स का फ्लिप्ड पोर्शन बने। अब हम देखेंगे कि ए और डी ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन ज़्यादा एक्यूरेट है। तो आप देख सकते हैं कि ए और डी ऑप्शन में सिर्फ एक लाइन का फ़र्क है। वो कौन सी लाइन है? ये डी ऑप्शन में आपको एक लाइन दिख रही है, सिर्फ इसी चीज़ का फ़र्क है, बाकी पूरे ऑप्शन टोटली सेम है। तो हम देखेंगे अपनी फिगर में कि ये लाइन फिगर में आ रही है, अगर ये आ रही है तो डी ऑप्शन होगा, अगर ये नहीं आ रही है तो सी ऑप्शन होगा। तो हम वापस आए अपनी फिगर पे और हमने देखा कि ये लाइन क्लियरली हमें विजिबल है। कहाँ पर? ये रहा वो पोर्शन जहाँ पर ये लाइन विजिबल है। तो हमारा ऑप्शन ए भी एलिमिनेट हो गया और हमारा फाइनल आंसर आ गया ऑप्शन डी। इसी के साथ हमारा COMPLETING FIGURES का पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो समझ आई और आपको ये ट्रिक्स पसंद आई कि बिना पेन के ही हमने कैसे फिगर्स को जज कर लिया और उसके बेस पे अपना फाइनल आंसर निकाल लिया, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.